नमस्कार, आज के वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। ज्योतिष शास्त्र में कुंडली फलादेश के लिए कई सूत्र बताए गए हैं, इसलिए आप कोई एक सूत्र को लेकर के कुंडली का प्रेडिक्शन नहीं कर सकते हैं। अन्य सूत्र के ऊपर भी आपको ध्यान देना होगा। कई बार ऐसा होता है कि कुंडली में ग्रहों के अनुसार कोई दुर्योग बन रहा हो, लेकिन जब दूसरा सूत्र वहाँ अप्लाई किया जाता है, देखा जाता है, तो वही दुर्योग राजयोग में परिवर्तन हो जाता है। तो इन्हीं विषयों के ऊपर आज के वीडियो में चर्चा करेंगे, कैसे एक सूत्र दूसरे सूत्र के दुष्प्रभाव को समाप्त करके राजयोग का निर्माण करता है। दोनों ही सूत्र ज्योतिष के महत्वपूर्ण सूत्र हैं। आज दो कुंडली के ऊपर इन दोनों सूत्रों को अप्लाई करेंगे और समझेंगे कि कैसे कुंडली फलादेश किया जाता है। पहला जो सूत्र है वो है कि भावेशा क्रांत राशि से दुस्ते भावस्य दुर्बलम स्वोच्च मित्र स्वराशिस्थे भाव पुष्टिम वदेद बुध। इसका अर्थ हुआ कि जिस किसी भी भाव का स्वामी जहाँ बैठा हो, यानी ग्रह जिस भाव में बैठा हो उस भाव का स्वामी अशुभ स्थान में हो तो वो भाव कमजोर हो जाता है और वहाँ बैठा हुआ ग्रह का स्थिति भी दुर्बल हो जाता है। यानी ग्रह जिस भाव में हो उस भाव के स्वामी का स्थिति भी अच्छा होना चाहिए, तभी वो ग्रह शुभ फल देगा। वास्तुशास्त्र में भी कहा गया है कि आप जिस घर में रह रहे हैं उस घर में अगर वास्तु दोष है तो कहीं ना कहीं आप जीवन में उन्नति नहीं कर पाएंगे। वैसे ही ग्रह जिस भाव में है, जिस घर में है, उस ग्रह उस घर का स्वामी अशुभ स्थिति में है तो वो ग्रह भी अच्छा फल नहीं दे पाएगा। कुंडली में ग्रह उच्च के हैं, स्वराशि के हैं या मित्र राशि में है, लेकिन फिर भी अगर उस भाव के स्वामी का स्थिति कमजोर है तो वो ग्रह अच्छा फल नहीं दे पाएगा। वही ग्रह जिस भाव में है उस भाव के स्वामी का स्थिति अगर अच्छा हो, उस भाव के स्वामी उस भाव का स्वामी उच्च के राशि में हो, मित्र राशि में हो या स्वराशि में हो, तो वहाँ बैठा हुआ ग्रह भी अच्छा फल देगा अपने दशा अंतर्दशा में। आपके सामने में एक जातक का कुंडली है जिनका जन्म तारीख है तीन दिसंबर दो हज़ार दो, समय है दोपहर का दो बजकर के इक्यावन मिनट, जन्म स्थान है पटियाला, पंजाब।
इनके पिताजी का प्रश्न था कि बच्चा पढ़ाई में कमज़ोर है, क्या ये आगे पढ़ाई कर पाएगा? तो किसी भी प्रश्न का विचार करने के लिए भाव, भावेश और कारक ग्रह का विचार किया जाता है। तो विद्या के जो कारक ग्रह है वो हैं देवगुरु बृहस्पति। पंचम भाव के स्वामी यानी भाव के स्वामी सूर्य भी पीड़ित अवस्था में है, परंतु इस कुंडली में बृहस्पति उच्च के राशि में है। बृहस्पति कर्क राशि में उच्च के होते हैं। विद्या संबंधित अच्छा फल देना चाहिए, फिर ये परेशानी क्यों है? अभी जिस सूत्र के बारे में चर्चा कर रहे थे उस सूत्र के अनुसार से देखा जाए तो बृहस्पति जिस राशि में है उस राशि के स्वामी चंद्रमा हैं, जो नीच राशि में है, अष्टम भाव में है, सूर्य के साथ में है, अमावस्या दोष है और केतु भी साथ में है। तो बृहस्पति के राशि स्वामी यानी बृहस्पति जिस राशि में बैठे हुए हैं उस राशि के स्वामी चंद्रमा पीड़ित अवस्था में है, इसलिए बृहस्पति का बृहस्पति उच्च का होकर के भी अच्छा फल प्रदान नहीं कर पा रहे हैं। इस तरह से आप कुंडली में ग्रहों की स्थिति को देखें। अब आपको एक और सूत्र बता रहा हूं और एक कुंडली के ऊपर दोनों ही सूत्र लगा करके देखेंगे। दूसरा जो सूत्र है वो सूत्र है कि यो यो भावः स्वामी युक्तो दृष्टो वा तस्य तस्यास्ति वृद्धि। भाव के ऊपर स्वामी की दृष्टि हो या उस भाव का स्वामी उस भाव में ही हो तो वो भाव बलवान हो जाता है, उस भाव को बल प्राप्त होता है और उसके फलों में वृद्धि होती है। अब आपके सामने में जो कुंडली है वो व्यक्ति कलकत्ता के हैं। इनका जन्म तारीख है 24 दिसंबर 1999 और जन्म समय है दोपहर का एक बजकर के इक्यावन मिनट। आप इनके जन्म कुंडली को देखें। दसम भाव में मंगल मकर राशि में है। मकर राशि मंगल का उच्च राशि है और इस राशि के स्वामी शनिदेव हैं जो लग्न में नीच के राशि में है। अतः आप पहले सूत्र के अनुसार कह सकते हैं कि मंगल का राशि स्वामी नीच अवस्था में है तो मंगल के उच्च का प्रभाव समाप्त हो जाएगा और जातक को करियर में परेशानी आएंगी। तो कहीं ना कहीं ये फल कथन आपका गलत साबित हो जाएगा, क्योंकि ये अच्छे पद पर हैं और धन की भी कोई कमी नहीं। शनि मेष राशि में नीच का है। मेष राशि के स्वामी मंगल होते हैं। इस राशि के ऊपर मंगल का चतुर्थ दृष्टि है।
मंगल दसम भाव में बैठे हुए हैं और चतुर्थ दृष्टि मेष राशि के ऊपर है, जहां शनि नीच के हैं। उच्च राशि में भी है मंगल, तो कहीं ना कहीं शनि का यहाँ नीचता भंग हो जा रहा है। वहीं प्रथम भाव यानी लग्न को बल भी प्राप्त हो रहा है, क्योंकि मेष राशि के स्वामी मंगल का दृष्टि है। अब यहाँ राजयोग का भी निर्माण हो रहा है, आप ये ध्यान दें। शनि और मंगल का दृष्टि संबंध भी है। शनि मंगल को और मंगल शनि को देख रहे हैं। परिवर्तन राजयोग भी है लग्नेश और कर्मेश का। लग्न के स्वामी कर्म भाव में है और कर्म भाव के स्वामी लग्न में है, तो यहाँ लग्न और कर्म का परिवर्तन राजयोग है। तो यहाँ पहला सूत्र काम नहीं करेगा। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।